ब्रेके बात स्वागत है आपका जमु कश्मीर में हुए आतंकी हमले की जवाबी कारवाई में शहीद मेजर विभूती धॉंडियाल के पार्थिव शरीर पर डोईवाला और भानियवाला चौक पर लोगों ने पुश्प चढ़ा कर अपने श्रधा सुमन अर्पित किये लोगों ने शहीद विभूती अमर रहे के नारे बुलंद किये शहीद मेजर का पार्थिव शरीर अंतिन संसकार के लिए हरित्वार ले जाया गया डोईवाला और भानियवाला चौक पर भारी संख्या में एकतित हुए लोगों ने शहीद को नमन किया मेजर विभूती का राच्किय समान के साथ हनित्वार के खडखड़ी शम्शान घाट पर अंतिन संसकार हुआ कि कारणा हरकत पाकिस्तान समर्थित आतंकवादी और पाकिस्तान के द्वारा की गई है इससे जन्ता में बहुत अक्रोस है संकट की घड़ी में पूरे 125 क्रोड देशवासी के अपने वीर सेनकों के साथ में हैं आज जमन की सव्यात्रा निकल रही थी तो मैं इस वकार का जज़बा लोगों के अंदर था क्योंकि आज क्योंकि आप आमने सान्मे की रलाई में पाकिस्तान भारस से कभी नहीं जी सकता क्योंकि चाहे पैसल का जुद रहा हो 71 का जुद हो कारगिल का जुद वाहो पाकिस्तान को मार खानी पड़ी इससे वरकार की प्रोक्सी वारस के द्वारा हमारे सेनकों पर अक्मिन किया जा और बता दें आपको जबरदस पुलवामा हमले के लिए पाकिस्तान के खिलाफ प्रदर्शन किया गया है पाक की इस काईराना हरकत के बाद अब हर कोई पाकिस्तान से बदला लेना चाहता है वहीं पाक से संबंधित नामों को लेकर जिन लोगों ने इंसिट्यूट खोले हैं उनके नाम बदलने की मांग अब तेज हो गई है बीजेपी युवा मोर्चे के महानगर महामंत्री राज्य शरावत का कहना है कि पाक को जल्द ही केद्न सरकार सबक सिखाए साथ ही पाक से संबंधित नामों से जितनी दुकाने और इंसिट्यूट खोले गए हैं वो जल्द ही अपना नाम बदलें उन्होंने चेताबनी दी कि अगर लोग पाक से संबंधित अपनी दुकानों के नाम नहीं बदलेंगे तो वो मोर्चा खोलेंगे और जम कर प्रदशन करेंगे